दोनों।
हम्म।
तो वो बोल रही है कि तुम तुम परतिया को मैसेज क्यों किया? अ, तो उधर से लड़का बोलता है अरे हम खाली गुड मॉर्निंग बोले थे यार। गुड मॉर्निंग बोले थे तुमको गुड नाइट स्लीप टाइट कर देंगे हम पहचान में नहीं करता हमको। कह रही देखो ना दूसरा को देख रहा है तुम अ, अ, ल, अ, ऐसे कर रही है।
नमस्कार, स्वागत है, आप देख रहे हैं Manchaha News, हम आपके साथ अंकित सिंह चौहान। आज हम आपको मिलाने वाले हैं कोयले की खदान से चमकती हुई उस हीरे से जिसकी चमक पूरे हिंदुस्तान में है और हिंदुस्तान के बाहर भी है। समझे आप? नहीं, पहले वीडियो देख लीजिए।
काहे मैसेज किया उसको? वो पगल टट्टी को आए?
अरे बस गुड मॉर्निंग बोले थे यार।
गुड मॉर्निंग तुमको गुड नाइट स्लीप टाइट कर देंगे हम।
अरे क्या क्या बोल रही है सब लोग देख रहा है तो।
कौन देख रहा है तोरा? तू ही तो एगो चिकन है।
तो हाँ, आपने वीडियो देख लिया और उस वीडियो के पीछे जिसकी आवाज़ होती है, जो सोशल मीडिया पर छा गया है, जिसने पूरे हिंदुस्तान को हंसाया है, आज वह हमारे साथ बिहार का लाल Keshaw जी हमारे साथ मेहमान के तौर पे हैं। चलिए इनसे जुड़ते हैं, पूछते हैं भैया क्या क्रिएटिविटी या फिर क्या खाकर पैदा हुए थे कि आपने ये कुछ सोचा है और पूरे हिंदुस्तान को हंसाया। सबसे पहले बहुत स्वागत है, कैसे भाई?
तो thank you thank you आपको आ, आपको भी स्वागत है आ, हमारे गरीब के कुटिया में। <laughs> बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके और बताइए।
टैलेंट की इस टैलेंट की इस उत्पत्ति कहाँ से हुई है?
हमको लगता है कि आ, कोई भी कलाकार का उसका कलाकारी उत्पत्ति होता है आ, उनके जर्नी से उनके लाइफ के जर्नी से जिस तरीके से वो अपना जीवन जीते हैं स्टार्टिंग करते हैं ये करते हैं वो करते हैं फलाना ढिमकाना करते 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 एक जगह पे पहुंचते हैं। तो वैसे करके मेरा भी स्टार्ट हुआ।
सोचा कैसे था कि यूट्यूब पे आते हैं, लोल शब्द एक ऐसा बकलोल से लोल आपने चुराया, लास्ट के कुछ वर्ड।
हाँ, हाँ, हाँ।
शुरुआत कैसे हुई थी कि इस तरह से लोगों को हंसाना है, कुछ अलग से कार्टून, अलग से वॉइस देने हैं, इसकी शुरुआत कैसे हुई थी?
हम्म, हम्म, हम्म। जिसे बचपन से ही ऐसे थे कि लोगों को एंटरटेन करना खुश करना बहुत पसंद है। मतलब सामने वाला मुस्कुराता रहे हंसता रहे हम भी मुस्कुराते रहें। तो क्योंकि हम हंस हम खुश रहना चाहते हैं इसलिए हम लोगों को खुश रखते हैं। अब हम उसके लिए अब जैसे यूट्यूब पे कैसे आए इसका हम आपको जवाब देते हैं कि यूट्यूब पे हम वीडियो बना रहे हैं छः सात साल आठ साल से ठीक है। और हमको शुरू से ही एक चीज़ समझ में आ गया था कि आपको अगर आपके पास कुछ भी है मतलब टैलेंट में किसी भी तरह का टैलेंट है आपके पास डांस है एक्टिंग है सिंगिंग है या कुछ भी तो आपको सिर्फ अगर आप कलाकार हैं तो आपको सिर्फ एक चीज़ का ज़रूरत होता है ऑडियंस का। कि अगर आपके पास ऑडियंस है तो आप कलाकार हैं आपके पास ऑडियंस नहीं है तो आप पता नहीं क्या है हमको नहीं पता। देखिए तो यूट्यूब फेसबुक पे ये पे सारे अगर दोस्त लोग भी अगर देख रहे हैं तो वो भी ऑडियंस है आपके वो लोग आपको रिव्यू करेंगे। तो हम पहले से ही वीडियो बना बना के डालते रहते थे बहुत मतलब हम अभी अपने इस इस जर्नी में सात आठ साल के जर्नी में हम इतना वीडियो बनाए हैं कि हमको खुद याद नहीं है कि हम कितना वीडियो बनाए हैं। मतलब बहुत आ, आ, पहले हम फेसबुक पे डालते थे किसी और का वीडियो बनाते थे टिकटॉक पे भी वीडियो बनाते थे हम थिएटर कर चुके हैं, एक्टिंग थिएटर कर चुके हैं बड़े बड़े डायरेक्टर्स के साथ, जहाँ पे मेरे आवाज़ पे काम हुआ, मेरे आवाज़ के मॉड्यूलेशन पे काम हुआ। अ, कैसे हम किसी शब्द को कैसे हम रखेंगे कि वो साफ साफ सुनाई दे, वो सब चीज़ था।
जी।
तो वैसे करते करते सारा कुछ एक जगह पे लॉकडाउन के टाइम में जमा हुआ। फ्रस्ट्रेटेड दिमाग, डिप्रेशन दिमाग दिमाग में लगा कि कुछ तो किया जाए कि हमको भी मज़ा आए, ऑडियंस को भी मज़ा आए।
मतलब लॉकडाउन ने आपकी जो अंदर की टैलेंट थी, उसके पूरे दुनिया को दिखाने का मौका दिया।
हाँ, क्योंकि पहले दुनिया से काट दिया, ठीक है।
हुँ। अच्छा लॉकडाउन ने पहले काट दिया।
हाँ, पहले दुनिया से काट दिया, वो देखा, बता दिया कि पहले आप अपने बारे में सोचें।
<laughs>
सब लोग, जो लोग भी घर पे थे, वो सब लोग अपने ही बारे में सोच रहे थे कि हमको क्या करना है, इसके बाद क्या करना है।
हुँ। जी।
तो उस दौरान बहुत लोग बहुत लोग बहुत काम किए और अच्छा किए। उसी दौरान हम हम मेरे अंदर भी आ, लगा कि पहले हम बनाते थे किसी और, लॉकडाउन के टाइम में हम स्टार्ट जब किए थे वीडियो, तो हम ऐसे इंटरव्यू टाइप वीडियोस बनाते थे जिसमें अलग अलग कैरेक्टर्स हम खुद निभाते थे और कोई जो गंभीर विषय है उस पर हम थोड़ा चर्चा करते थे और कॉमेडी के तौर पे।
जी। ये अपने वीडियो के अंदर में जो आपने वो जानवरों को चुना है, जैसे कभी बंदर, कभी कुत्ते, कभी कुछ और जानवर रहते हैं, तो ये माइंड में कैसा है कि जानवरों पे खेलते हैं, उनकी मिमिक्री दिखाते हैं, क्योंकि उनकी भाषा को समझना और उनकी भाषा के अगले कदम को दुनिया को बताकर हँसाना काफ़ी टैलेंटेड है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो आपने कैसे सोचा था इसको?
जैसे आ, जैसे हम कभी रूम में हम बैठे हुए, ठीक है, तो हम पंखा देखते हैं तो हमको लगता है कि पंखा, ये पंखा क्या सोच रहा होगा, ये सोच रहा होगा कि आ, लटका के हमको छोड़ दिया है। आ, <laughs> जैसे मान के चलिए कि पंखा है लटका हुआ है, हम बैठे हुए हैं, अब चल नहीं रहा है, ठंडा का टाइम है, बंद है, धूल गर्दा इसमें जमा हो रहा होगा, ठीक है।
इस पे 2 लाइन आप उसी अंदाज में आ जाइए। हुँ।
तो इसके इसके दिमाग में क्या चल रहा होगा, मान के चलिए कि दिमाग है इसके पास, तो ये क्या सोच रहा होगा कि अरे चला हमरा लटका के छोड़ देना, धूल गर्दा कहियो साफ नहीं, जखनी जरूरत पड़ो वही घड़ी हमरा याद आबो ना, साफ सफाई कुछ नहीं साफ कर हमरा, ऐसे बोल रहा होगा कुछ ऐसे। तो जैसे जानवर है तो उसके पास कोई लैंग्वेज नहीं है, जो लैंग्वेज है उन लोग का अपना है, तो उसको इंसान नहीं समझ सकता है।
अपना है, हाँ। हुँ।
तो लेकिन बॉडी लैंग्वेज है, बॉडी लैंग्वेज ऐसे क्या होता है कि मान के चलिए कि गुस्सा है, जब इंसान गुस्सा होता है तो गुस्सा उसका चेहरे से पता चल जाता है, जानवर भी गुस्सा होता है तो उसके चेहरे से पता चल जाता है।
हुँ।
तो एक्सप्रेशन बॉडी लैंग्वेज सेम है, बस भाषा अलग है।
हुँ।
तो हम बस उसको समझ लीजिए कि जैसे साउथ इंडिया वाला फिल्म आके भोजपुरी में या हिंदी में आके डब होता है, बस उन लोग का आवाज़ का हम डब कर देते हैं, उन लोग का लैंग्वेज हम हिंदी में मगही में ट्रांसलेट कर देते हैं।
अलग-अलग जो जी, जी। अ, वीडियो आया आपका, चला, बहुत साल कहा आपने 7 साल मेहनत किया।
हम्म।
वो टर्निंग पॉइंट कब रहा आपकी ज़िंदगी में जब आपके वीडियो वायरल होने शुरू हो गए, लोगों ने देखना शुरू किया, यूट्यूब से व्यू आने लगा, फेसबुक पे व्यू आने लगा, तो उस समय जो आपके अंदर की जो एक कह सकते ऊर्जा थी, उसको कितना और कह सकते हैं वो प्रेशर मिला कि हाँ चलो यार अब कुछ तो एक्टिव हो जाते हैं?
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जैसे हम स्टार्टिंग में एक आईपीएल पे हम वीडियो बनाए थे तो वायरल हुआ ना, तो हम पहले इंस्टाग्राम पे पहले ज़्यादा वीडियो बनाते थे। चैनल मेरा यूट्यूब पे भी था, फेसबुक पे भी था, लेकिन हम वीडियोस ज़्यादा हम लगता था कि वायरल होगा तो इंस्टाग्राम से होगा, और हुआ भी। बहुत सारे पेजेस जो इंस्टाग्राम के पेज थे उन्होंने उसको रीपोस्ट किया, तो लोगों के पास पहुंचने लगा, मेरा आवाज़ पहुंचने लगा, तो लगा कि यार कुछ किया जा सकता है, इसमें अच्छा किया जा सकता है। तो लगातार फिर खरना का वीडियो आया, फिर और भी एक दो वीडियो आया, एक हैरी पॉटर का वीडियो बनाए थे, फिर दिवाली पे एवेंजर्स का वीडियो बनाए थे, ये सब हाइप देते गया। तो फर्स्ट टाइम जब वीडियो वायरल हुआ तो ऐसा लगा कि ये तो यार यही करना था, मतलब
हाँ, मतलब वो ए, अचानक से एनर्जी आ गई एकदम शरीर में।
मतलब हम मेरे दिमाग में जो मतलब ऑडियंस के पास क्या होता है ना कि कोई भी कलाकार है तो अपनी बात को अपने जो वो दुनिया के बारे में सोचता है या जो दुनिया के बारे में समझता है वो दुनिया को दिखाना चाहता है, ठीक है।
हम्म, हम्म।
तो उसका अपना अपना तरीका है, कोई गा के सुनाता है, कोई डांस करके दिखाता है, कोई एक्टिंग करके दिखाता है। हमको इस ऐसे मिला तो हम अपनी कहानी जो अपने लोग अपने बीच के कहानी अपने लाइफ का कहानी हम इसके थ्रू हम बताना शुरू किए तो हमको मज़ा आने लगा।
हम्म। वो पहला रिएक्शन क्या था जब आपकी फैमिली या फिर आप कहीं बैठे थे और जब वीडियो वायरल हुआ और वीडियो वायरल होने के बाद जो प्रतिक्रिया आपकी थी वो प्रतिक्रिया क्या थी, किस तरह से आप रिएक्ट कर रहे थे?
हमको कुछ पता ही नहीं चल रहा था, हम बस किए जा रहे थे, हमको बस देख रहे थे कि कुछ कुछ अलग अलग लोग रिस्पॉन्स कर रहा है तो हम उस पर लगे हुए थे कि क्योंकि एक वीडियो वायरल हो जाने से आपको कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है।
हम्म। जी, जी, बिल्कुल।
आप पर आप में क्षमता या आपका तब मापा जाएगा जब आपका हर कंटेंट में कुछ ना कुछ ऐसा हो जिससे लोग, हाँ, हम हम जब भी वीडियो बनाते हैं ना तो हम ये सोचते हैं, हम कोई बड़ा बहुत बड़ा का ज्ञान देने वाला आदमी नहीं है, लेकिन हम बता रहे हैं कि जब भी हम वीडियोस बनाते हैं तो हम कभी सोच के नहीं बनाते कि वीडियो वायरल हो जाए, हम बस एक्सपेरिमेंट करते हैं।
वैरायटी होगा, वेरिएशन होगा, दम होगा। जी, जी, जी। हम्म, हम्म। वीडियो में तो कभी आप एक करके नहीं, चेहरे से नहीं आए, हमेशा वॉइस ही आपकी दिखी है।
हाँ, ज़्यादातर ज़्यादातर हम
चेहरा देख लीजिए आप लोग, यही वो टैलेंटेड बंदा है जिसने पूरे हिंदुस्तान को हंसाया है और साथ ही उसकी जो आवाज़ है वो आज हर कोई नतमस्तक होकर एक लाइक या फिर एक शेयर करते हुए ज़रूर अपनी उंगलियों को थोड़ा कष्ट देते हैं।
thank you thank you thank you
लगभग साढ़े पाँच फीट का ये हाइट है, लेकिन टैलेंट भैया कई गुना ज़्यादा है।
thank you
पीछे की तस्वीरें दिख रही होगी, उसी टैलेंट और हुनरबाज का सम्मान भी मिला है। बिहार में ऐसी प्रतिभा है और उस प्रतिभा के एक ऐसे Keshaw Keshaw जी हैं जिन्होंने उस गरीबी खाने से उठा एक छोटे से जगह पे, वो भी वीडियो में दिखाऊंगा कि किस तरह शुरुआत करते हैं। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा,
जी।
शुरुआत जब आपका आगे बढ़ने लगा, माँ पापा का रिएक्शन कैसा था? क्योंकि अमूमन जो फैमिली होती है, पेरेंट्स होते हैं, चाहते हैं कि यार कुछ करो, पढ़ो लिखो या फिर कुछ जाकर काम करो ताकि घर चलेगी, तुम्हारी फ्यूचर बनेगी।
हम्म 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 हम्म।
जब इसमें आप आए कि ये डिसीजन आपका था, तो फैमिली वालों का रिएक्शन क्या था?
देखिए किसी का भी फैमिली वाला है तो अगर रोकता है या किसी तरह का रोक टोक करता है ना तो वो उसका उसका मतलब केयर ही होता है, प्यार ही होता है कि बच्चा कोई गलत लाइन में ना चल जाए या कुछ गलत ना करने लगे तो या ज़िंदगी इसका स्पॉइल ना हो जाए।
जी बिल्कुल। हम्म।
तो स, मेरे पापा भी, मेरे पेरेंट्स भी चिंता करते थे इस बात के, लेकिन इन सब चीज़ों के लिए क्योंकि पापा भी गाते वाते हैं, थोड़ा सा कलाकार मूड के हैं, तो हमको इस चीज़ के लिए पूरा सपोर्ट मिला एकदम।
हम्म।
हम अगर अभी कुछ भी अगर आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं तो हम इन सारे चीज़ों का क्रेडिट हम अपने पेरेंट्स को देते हैं और जिसमें पेरेंट्स में पापा को ज़्यादा, मम्मी से प्यार।
इसको थोड़ा अपने फनी अंदाज में बता कर दिखाइए, इसकी जो क्रेडिट आप अपने पापा और मम्मी को देंगे, अगर वो वीडियो बनानी होगी आपको, अगर इन फ्यूचर कभी आप बताएंगे, डेडिकेट करेंगे अपनी फैमिली को, तो जो आवाज़ निकालेंगे वो कैसे निकालेंगे?
हम्म, हम्म। आ, अब ऐसे हम बोलेंगे तो नहीं, लेकिन हम बताते कि मेरे पापा आ, आ, थोड़ा सा है कि वो भी जब बात करेंगे ना, आप उनसे बात कीजिएगा तो ऐसे जब वो बोल रहे हैं तो उनके चेहरे पे हर वर्ड के साथ एक्सप्रेशन बदल जाता है उनका, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो वो एकदम पूरा कलाकार, हम हम भी अगर कुछ सीखे हैं तो उन्हीं से सीखे।
हम्म।
तो हम बस इतना पापा को हम अपनी तरफ से बोलना चाहेंगे कि पापा गोल लगाइयो, तोरा नियर आदमी नहीं देखलियो हम दुनिया में, एक नंबर आदमी है, तोरा से हम बहुत कुछ सिखलियो, हम you are university of me.
क्या बात है, मतलब पूरी पूरी वो विश्वविद्यालय ही है जिन्होंने अपने बच्चे को पूरी तरह से ये कर दिया है, अपने अंदर ढाल दिया है।
हाँ, हम बल्क में अगर हमको कोई जैसे होता है ना कि ज्ञान का सोर्स आपको मिलता है, तो हम कॉलेज बहुत ज़्यादा नहीं किए, ठीक है, अ, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रहा। ट्वेल्थ के बाद पढ़ने में ठीक थे, लेकिन कॉलेज वगैरह हम ज़्यादा किए नहीं। तो हम अपने पापा से सीखे हैं या फिर हम जिन लोगों के साथ, दोस्तों यारों के साथ रहे हैं, इधर उधर इवेंट किए हैं, तो उन सब सारे चीज़ों को हम जीने की वजह से हम सारा कुछ सीखे हैं।
थोड़ा आपकी लाइफ से डिफरेंट चलते हैं, थोड़ा आगे बढ़ते हैं, इंटरव्यू सेशन को थोड़ा और लंबा बढ़ाते हैं, क्योंकि ऐसा हुनरबाज बंदा हमारे साथ खड़ा है भैया, इतनी जल्दी तो जाएंगे नहीं।
जी।
<laughs> थोड़ा पहले वो हो जाए आपका जो असली वाला कैरेक्टर है ना, जो आप वीडियो के पीछे बैकग्राउंड में वो अपनी ऑडियो देते हो, वो कैरेक्टर हो जाए, फिर अगले सवाल पे आगे बढ़ेंगे।
हम्म, हम्म। आ, तो एक वीडियो वायरल हुआ था, हम उसका हम आपको एक डायलॉग सुनाते हैं कि दो बिल्ली है और दोनों बिल्ली लड़ रही है, आ, एक में लड़का है और एक लड़की है, उसको हम क्रिएट किए कि मान लीजिए कि लड़का लड़की है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड दोनों।
हम्म। हम्म।
तो वो बोल रही है कि तुम तुम परतिया को मैसेज क्यों किया? आ, तो उधर से लड़का बोलता है अरे हम खाली गुड मॉर्निंग बोले थे यार। गुड मॉर्निंग बोले थे, तुमको गुड नाइट स्लीप टाइट कर देंगे हम, पहचान में नहीं करता हमको। कह रही देखो ना दूसरा को देख रहा है तुम आ, आ, ल, ऐसे कर रही है कि कौन देख रहा है तुमको, तू ही तो एक चिकन है जो तुमको देखेगा सब। तो बोलते हैं कि अरे देख रहा है देख रहा है, देखो ना देखो, तो बिल्ली ऐसे घूम के देखती है पीछे, तो वो उसका बॉडी लैंग्वेज पे हम इस तरीके से कुछ बनाए थे कि अबरी से प्राचिया को मैसेज किया ना तो तुमको रांची, अबरी से तुम प्राची को मैसेज किया ना तो तुमको रांची भेज देंगे हम। तो ऐसे करके डायलॉग है। <laughs> अ, फिर एक एक वीडियो था ये, ऐसे याद ही नहीं आता है कि क्या बोले हम।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम सवाल पे चलते समझ रहे हैं कि जो भावना है वो काफ़ी उबाल मार रही है समुंदर की तरह।
जी जी जी।
भोजपुरी में इंडस्ट्रीज़ भी है, बिहार में कह सकते हैं, भोजपुरी में बिहार में एक इंडस्ट्रीज़ है भोजपुरी, जहाँ के कई बड़े सुपरस्टार हैं।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
आपको कभी मौका मिलेगा आपकी आवाज़ को फिल्मों में देने का या फिर कभी गानों में देने का, तो क्या हंस के एकदम गले लगा लेंगे इस अपॉर्चुनिटी को?
हम्म। हम कलाकारी में विश्वास रखते हैं, हम हमको कहीं से कोई इंडस्ट्री से काम आए हम कर लेंगे, हमको काम करने में मज़ा आता है।
हम्म। भोजपुरी इंडस्ट्री में
भो भोजपुरी इंडस्ट्री बहुत अच्छा इंडस्ट्री है और बहुत अच्छा काम कर रही है पहले से, ठीक है।
हम्म।
विवाद उवाद तो सब सब जगह चलता है, कोई ऐसा इंडस्ट्री नहीं है जहाँ विवाद नहीं है, तो वो अलग चीज़ है।
हम्म।
लेकिन जो बड़े बड़े कलाकार हैं जो भोजपुरी के, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
पवन सिंह जी, खेसारी लाल हो गए, अगर इनकी फिल्मों के अगर ऑफर आए, वॉइस में आपकी आवाज़ देनी हो कोई चीज़ किसी सीन को, तो हंस के स्वीकार कर लेंगे?
हाँ। हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल बिल्कुल स्वीकार करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। हमको भोजपुरी, हमको स्पेशली भोजपुरी भी बोलने का मौका मिलेगा, हम भोजपुरी को और करीब से जानेंगे, ये मेरे लिए बड़ी बात है ना यार।
कौन ज़्यादा अच्छा लगता है आपको, पवन जी या खेसारी जी?
देखिए दोनों का गाना सुनते हैं हम, ठीक है, और थोड़ा बहुत नहीं सुनते हम, बहुत सुनते हैं।
हम्म।
मतलब हम खाली टाइम में भोजपुरी गाना ही सुनते हैं। हम मेरे दोस्तों लोग से, दोस्त लोग से पूछिएगा तो वो बताएगा, और खूब नाचते भी हैं। हम क्या पहले जाते थे, डांस वांस करते थे बराती में, कहीं दोस्त यार के भैया वैया का शादी रहता था तो एकदम वहाँ पे वन वन मैन आर्मी रहते थे, सब साइड होके देखता था, हम अकेले डांस करते रहते पवन सिंह खेसारी जी के संग।
असली वाला सवाल कर लेते हैं थोड़ा।
जी।
जो आप ऑडियो जो करते हो, जो रिकॉर्ड करते हो, जिस जहाँ मैं भी फिलहाल इंटरव्यू कर रहा हूँ आपको, जहाँ की स्थिति देख रहा हूँ कोई हाई फाई नहीं है, लेकिन आपका जो टैलेंट है वो उसने कई गुना हाई फाई बना दिया है। तो ऑडियो जो आप रिकॉर्ड करते हो कैसे करते हैं, किस तरह से करते हैं?
आप ये कंबल दिखा सकते हैं।
जी बिल्कुल।
<laughs> ये कंबल देख, आ, इस कंबल के अंदर घुस के अभी रिकॉर्डिंग हम कर रहे हैं। आ, क्यों चूँकि अभी आप देख रहे होंगे कि बहुत छोटा सा रूम है ये, और यहाँ आवाज़ थोड़ा सा इको ही करता है, तो उसको उस इको को मैनेज करने के लिए, क्योंकि पूरा सेटअप लगाने के लिए आपको टाइम भी लगेगा और ये अपना जगह है नहीं, रेंट पे है, तो आप अगर लगा देते हैं सेटअप फिर उखाड़ के आप दूसरा जगह शिफ्ट करोगे तो दूसरा जगह लगाओ।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो हम जगह देख रहे हैं कि कहीं अच्छा जगह हो जहाँ मेरे लायक माहौल भी थोड़ा मिले, इधर शोरगुल भी थोड़ा सा अधिक होता है, तो वो सेटअप करेंगे। लेकिन फ़िलहाल अभी हम इस कंबल में ओढ़ के, ताकि आवाज़ वैक्यूम मिले, आवाज़ क्लियर पहुँचे, उसके अंदर हम वीडियो बनाते हैं। गर्मी रहे ठंडा रहे, गर्मी में तो एकदम पूरा एकदम पसीने पसीने हो जाते हैं।
अपनी इस पहचान, अपनी इस उपलब्धि को अब किसे डेडिकेट करना चाहोगे, अपनी फैमिली या फिर वह कौन लाइफ का वैसा कौन सा आपका एक बंदा है जो इस सक्सेस को आप उनको डेडिकेट करना चाहोगे?
हम किसी एक का इसमें नाम नहीं ले सकते हैं। सबसे पहले तो पापा का नाम लेंगे, ठीक है, और पापा के अलावा भी बहुत लोग हैं, यार दोस्त भी हैं, जिनके वजह से ये मोटिवेशन भी मिला। कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनके वजह से डिमोटिवेशन मिल के फिर मोटिवेशन मिला।
मतलब ज़िंदगी के दो पह, सिक्के के दो पहलू की तरह है।
हाँ, बस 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 वैसा ही है कुछ। तो हम उन सारे लोगों को डेडिकेट करना चाहते हैं जो लोग, जिन लोगों से मेरा जुड़ाव रहा, और सबको thank you मेरे तरफ से।
जाते जाते अपने फनी अंदाज में, वही वाला अंदाज में हमारे दर्शकों को कुछ कहते जाइए।
आ, नमस्कार, प्रणाम। हमारा नाम है Keshaw, founder and artist of Sab lol hai. आ, भैया आए हैं, हमारा इंटरव्यू ले रहे हैं। देख तोर भाई के वैल्यू बढ़ रहा धीरे धीरे।
इंटरव्यू हो रहे है। तो और भैया आपको थैंक यू सो मच। और भैया का चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए जो नहीं किए हैं, और हमरो सब्सक्राइब कर लीजिए जो नहीं किए हैं। <laughs> Thank you.
Thank you Keshav ji हमारे साथ जुड़ने के लिए। टैलेंटेड की खान है, एक अलग सी कोहिनूर है ये, जिनकी चमक भले ही बिहार के एक छोटे से ज़िले से है, गया, गया आपने नाम बताया था, गया से, लेकिन उस गया की खनक और उसकी चमक पूरे हिंदुस्तान में है और हिंदुस्तान के बाहरी देशों में भी है, जहाँ तक इनकी वीडियो पहुँचती है।
जी।
इन्हें बहुत सपोर्ट करें, बहुत प्यार दें। और कौन कहता है यार कि बिहार में टैलेंट नहीं है, भर भर के है। तो ऐसे कलाकारों को आप भी इनसे अप्रोच करिए, इनकी हुनरबाज को आप भी दुनिया को दिखाइए और इन्हें बहुत सपोर्ट करिए। नमस्कार।